और भाई भाई को देखके भी प्रसंद नहीं है एक बहुत अच्छी कथा है सिवकेई वक्त की ये कथा है दो भाई थे एक बड़ा एक छोटा बड़ा भाई थोड़ा दस-पांच साल जादा बड़ा होगा तो इसलिए थोड़ा मालकान हग लगता था लेकिन उसकी पत्नी बहुत अच्छी थी भगवान बोलेनात की बड़ी भक्त थी उसकी पत्नी बड़े भाई की चोटे भाई की पत्नी सीधी साधी थी और सीधा भी था छोटा भाई भी सीधा भी था लेकिन बड़ा भाई बड़ा तेज था माबाब दोनों थे नहीं माबाब दोनों जा चुके थे दोनों पदार गए थे तो अब एक समय विवाह के बाद ऐसी कंडिशन आ जाती है कि हमें अपने पैरों पे खड़ा होने का समय दिखता है कि नहीं अब अपने पैरों पे खड़ा होना चाहिए तो जितना भी खेत क्यार था सब बड़े कई अंडर था घर मकान भी उसी के अंडर एक कमरा उसको दे रखा था पूरे घर में तो एक दिन छोटे वाई ने कहा कि बहिया अब परिवार थोड़ा बड़ा हो रहा है तो जो हमारा हिस्सा हो वो हमको दे दो हम अपनी परिवार को फेमली को चलाएं बड़े भाई ने कहा तेरा हिस्सा तू कमसे इसे दार होगे इतना महनत हम करते हैं इतना हम समालते हैं रात दिन महनत करते रहते हैं तब जाके सब इखटा हुआ है तो में सेगी बात करते हूं से कोई हिसा नहीं छोटे भाई ने का भीया देखो आप सब सब करते हो आप जादा रख लो थोड़ा सा तो दे दो जिससे हम अपना परिवार समाल बलो कुछ नहीं मिलेगा तुम तुम्हें जो करना है अपने बल पे करो यहां से कुछ नहीं मिलना हलांकि वो पैत्र की संपत्ती थी और पैत्र की संपत्ती में सब का बराबर अधिकार होता है लेकिन बड़े भाई की नियत में खोट था इसलिए उसने मना कर दिया अब वो छोटा भाई विचारा जैसे जैसे कहां से अपना जीवन चलाए पर फिर भी कभी किसी के खेत में काम करके आता कभी किसी के खेत में काम करके आता उसकी जो पत्नी थी वो बहुत अच्छी थी घर में ससंगी लोग जरूर होने चाहेगी व्यक्ति अगर ससंगी होगा न सही माने में ससंगी दिखावटी ससंगी नहीं, सही माने में सही माने में अगर ससंगी होगा व्यक्ति तो अपनी आँखों से बुरा नहीं देखेगा वो किसी का चाहे अपना ही कोई व्यक्ति बुरा करे उसकी पत्नी ससंगी थी उसकी पत्नी बोली पती से यह तुम ठीक नहीं कर देगे इससे भूतवावन बोलेनात रुष्ट हो जाएंगे बोलेनात रुष्ट हो जाएंगे इससे तुम जानते नहीं हो भाई का धन खाकर व्यक्ति कभी सुखी नहीं होता अगर तुम भाई का धन खा भी लोगे न तो अगले जन्म में तुम्हें बैल बनके चुकाना पड़ेगा इसलिए अपने भाई का कोई हक मत खाओ दे दो अरे जादा नहीं दे सकते थोड़ा बहुत तो कम से कम है तो तुम्हारा भाई क्यों इसको दुख दे रहे हो तुम तो आप तो जामते हैं जो धर्म के पत पर नहीं चलते हैं उन्हें धर्म के पत पर चलने वाले लोग भी पसंद नहीं है तो वो कै ज़्यादा बादा शिब बक्त बनती है तू अपना तेरा धिमाग खराब हो गया ससंग में जा जाके पागल हो गई है तू कितनी मेहनत से हमने ये खेत बनाया है कितनी मेहनत से हमने ये सब इखटा किया है और तू कहती है भाई का खाके हम बैल बनेंगे अगले जनम में अरह ये जनम तो डंग से कट जाया अगला जनम किसने देखा है हमको तो लगता है कि तुम ससंग में जा जा के तुम्हाई बुद्धी सट्या गई है अचा ये बात आपको भी सुनने को मिलती होंगी कभी-कभी जब आपको एए सुनते हो सामन का महीना चला है हमें भी विंदावन जाना है हम भी पार्थेव सिविलिंग बनाया है आप पुरुस होके भी कहो तो गर वाले या परिवार वाले या विष्टेदार या पडोसी, अडोसी, खडोसी जिनसे खडोसी मतलब जिनसे कोई ले ना देना है नहीं न तीन में न तेरे में जो आसे इत्थे नहीं, पासे उत्थे नहीं, कुछ नहीं वो भी किया तुम रोज रोज ब्रंदावन चल देती हूं क्या है? ब्रंदावन में क्या रखा है? क्या रखा है? ब्रंदावन हमारा बाप रहता है हम इसलिए जाते हैं कौन रहता है ब्रंदावन में कौन रहता है हमारा बाप रहता है अब कृष्ण जी तो हमारे बाप रहता है तुम्हें बात आप रोज बोलते हो चपिता तुम्हें रोज बोलते हो अच्छा आप इस चक्कर में होगे कि मैं आपको कह दू कि मैं आपका बाप हूँ है मुझे पता है बहुत selfish लोग बठे फिर तुम हिस्सा मागोगे हमसे पहले बेटा बनाओगे फिर हिस्सा मागोगे इसलिए हम उचकर में पढ़ने नहीं देंगे न तुम्हे हम पहले का जो हिस्सा मागेगो लेले जो कचु है तुम्हाँ का रादे रादे बोलना पड़ेगा ऐसे नहीं जोड से बोलना कहां थे हम हमारा बाप रहता है इसलिए हम बरन्दा बनाते है और अपने पिता के साथ और मा के साथ तो हमेशा रहना जाए इसलिए जाते है लेकिन वो भक्ती नहीं करते है इसलिए उनको आप इसके आने से तकलिफ है जो ससंगी होते हैं उनका आनंद अलग है जो ससंगी नहीं होते हैं उनकी सुख और कुछ चीज़ें अलग है तो उनकी पत्नी ने का कि ये ठीक नहीं कर तुम अपने भाई के साथ ये काम ठीक नहीं और उसके पत्नी ने डाट दिया ज्यादा ज्यानी मत बन अपने काम से काम रख तुझे मुझसे कोई लिना देना नहीं होना चाहिए समझ रही है कि नहीं समझ रही है मत मानो तुम्हें भोगना पड़ेगा ऐसा कहा उसने उसका जो भाई था वो इधर-उधर खेतों में काम करता था दूसरों के यह जाया करता था और इसके भाई को भी लोगों के काम की जरूवत पड़ती थी काम आके करें खेती में तो इसके भाई को भी दया आई कि छोटे को क्यों न मैं अपने भाई के खेत में काम कर लो जो कुछ दे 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 जाने से भाईया अगर आप गाओ तो मैं आप भी के खेत में काम कर लिया करो उसी में से कुछ दे दे ना इसको लगा यह तो बहुत अच्छी बात है यह काम भी करेगा और पैसा भी कम दे देंगे से हाँ हाँ तुम हमारे यह काम किया करो और तुम को हम पैसा दे देगे तो वो अपने भाई के यह काम करने लगा और देखो भाई कितना अच्छा था छोटे वाला वो के के घंटे काम करता था वैसे जाड़ी का काम होता है 8 घंटे, वो 12 घंटे काम करता था मेरे भाई काई तो है लेकिन बड़ा भाई इतना निकम्मा औरों को 100 color पर देता था तो इसको 60 देता और जो आते थे वो कहते तेदे एक दिन में साथ रुपे लेंगे, यह अपने भाई को साथी देता, लेकिन छूटा भाई कहता, कोई नहीं, जो सिवचायस हो, ठीक, जो सिवचायस हो, उसकी पत्नी उसे डांटती रहती, तुम यह नर्थ मत करो, तुम यह नर्थ मत करो, मैं बता रही हो, तुमें चीवातों को नहीं मानता, कभी नहीं मानता, हमारे गामन में कावत है, पंचन की बाद बात उसरे मा थे, पनारो मेरो जहीं रहे हो, पनारो समस्झते हो, किसको कहते है पनारो, किसको, आज कल पनारे खुब बह रहे हैं छट पे लगते पनारे और पनारे बारिस में चुचाते हैं जीवन पर कभी काम नहीं आते हैं पूरी साल लेकिन जब बारिस आते हैं तब वो काम आते हैं छट का सारा पानी उस पनारे के माध्यम से बह जाता है तो हमाई गाम में ब्रज में कहावत है पंचन की बात सिर्माते पनारो मेरो नहीं रहेगो लाल्ची आदमी ऐसा ही होदा तुम्हें जो कहना कहलो मैं तो ऐसा ही रहने वाला खुब पत्री ने समझाया वो नहीं समझा और देखो सैयोग से उसके कोई बच्चे भी नहीं थे कोई बच्चा नहीं छोटे को शिवजी पे बरोसा था बड़े को नहीं था सैयोग हुआ एक दिन अचानक से उसकी मौत हो गई बड़े के मर गया कुछ दिन बाद उसकी पत्नी भी मर गई अलांकि जब तक पत्नी रही खूर से बाद देवर ने करी अब हो सारा धन उसी का हो गया खेत भी उसी का मकान भी उसी का क्योंको बच्चे कोई थे ही नहीं वो अपने भावी और भाईयाब को बड़ा याद करता था इतना अच्छा था बहुत याद करता वो कभी सिकायत नहीं करता बहुत बुरे थे हमसे ऐसा वेवाद ना उसे कोई मतलव नहीं है बड़ा सर ला दे देखो हम यह एक और बाद सिका दें आपको सीख लो जो हमारे साथ कोई बुरा करे न तो तुम उसके साथ बुरा मत करो तुम उसका बुरा भगवान पर छोड़ दो एक बाद सीख लेना जिसने तुमारे साथ बुरा किया है तुम उसका उतना बुरा नहीं कर सकते जितना भगवान कर सकता है तुमारी पावर कितनी है कर क्या लोगे तो तुमारी सामर्थ कितनी है तुम ज़्यादा कुछ नहीं कर सकते अरे मैं तो कहता हूँ तुम बद्दुआ भी मत देना और उसका जो परणाम उसे भोगना पड़ेगा क्योंकि भगवान जब देड़ से देता है न तो मैं ब्याज के देता है और तुम भी अगर किसी का बुरा कर रहे हो तुम्हें भी वही मिलेगा यू विल हैब टू पे विद कंपाउंड इंट्रेस्ट बिद भ्याज के भगवान की चाकी चलती देरे है लेकिन पीस्ती चकाचक बारीक वाला है अच्छा कासा पीस्ती है इसलिए जब कोई तुमारा बुरा करे तो भगवान से कहना प्रभू तुम जानो तुमारा काम हमने तो सह लिया हम तो यही समझ के सह लेंगे कि हमारी कर्मों का ही फल है ऐसा अब उसने छोटे ने देखो यह हुआ क्या इसका बड़ा भाई जो बात मानता नहीं था जो बात मानता नहीं था वो बाकई मरने के बाद बैल बना किसी और किसान के यहां वो बैल बना और इसकी जो पत्नी मरी थी वो किसी राजा के यहां राजकुमारी हुई राजकुमारी हुई बड़े गजब की बात है कता को ध्यान से सुने बड़े अच्छी है एक दिन छोटे भाई ने सोचा कि अब खेत बड़ा है तो हमें एक बैल चाहिए बैल लाना चाहिए बैल तब ही तो खेत जोते हैंगे तब ही तो खेत बोएंगे वो बैल लेने के लिए वह ही गया जहां पर वो बड़ा भाई आया था तो पूछा भाई या यह बैल बेच रहे हैं बेच रहे हैं कितने का है वो लेकिए देख लो देख दाक के ठीक ठाक दाम दे तो बोल ठीक दे दो ले आया या ले आया या लेगन पिछले जनम में भी माल चोड तो था ही है दूसरे का धन खाने वाला था इस जनमें भी आलसी था अब इसे क्या पता ही खेत मेरा है इसे क्या पता ही भाई मेरा है नहीं ये खेत में जो उतने के लिए बैल को अपना छोटा भाई लेके जाता दो-चार राउंड लगाता और जट फैल जाता हो महीं खेत में महीं पहल जाता हो आलसी यादी में ऐसे होते एक बार उपर से नीचे कोई आ जाए और जट पाम फैला के इसी चला के क्या हुआ थक गए माराज अब नहीं बच्चों से को जाओ बच्चे खाना खालो डंग से बच्चे खाना खाते खाते ठक जाते बड़ी बिच्चित रिष्टती है आलश्य के याद रखे जो मनुष्य जितना आलसी होगा उतना ही दुख पाएगा जीवन बर अब ये पिछले जनम में भी ऐसा ही था इस जनम में भी ऐसा ही चार पांच राउंड लगाता है और फिर फैल जाता है अचा कभी कभी इसमें डंडे भी पढ़ते डराते हैं न हर में चलने वाले को मार पढ़ती इसमें मार भी पढ़ती फिर भी नहीं चलता आलसी है मार खालोंगा चलोंगा नहीं खेत नहीं जोतूंगा, बहुत आलची है, पत्नी ने कहा कि कैसा बैल ले आये हो, चलता नहीं, खाता खूब है, काम नहीं करता है, बोले हाँ आज कल ऐसे ही लोग रह गए, खाते खूब है, काम नहीं करते हैं, और आज कल तो और भी नई जनरेशन तो बड़ी अच्छी है, अब देखो वो ऐसा ही था, लेकिन वो उसी से काम चला रहा था, एक दिन बड़ा बिचित्र संयोग बना मेरे प्यारे, बहुत गजब का संयोग, उस राज कुमारी का विवा हुआ, और वो बिदा होके राज कुमार के साथ जा रही थी, जब वो बिदा होके जा रही थी, जो पसरा पड़ा है, खेला पड़ा है खेत में, उसे याद आगया कि ये तो मेरे खेत थे पिछले जनम में, और ये जो बैवल है ये तो मेरा पती है, याद आया कि ये तो मेरा छोटा डेवर है, अच्छा जो भजनानंदी लोग होते हैं जनों के सुकृत अच्छे होते हैं उन्हें कई जन्मों के पुर्ण याद होते हैं आप भागवत में जाएंगे तो भागवत में आपको मिलेगा कि वो भरजी महाराज को तीन जन्मों को याद थे न उन्हें याद था पिछले जनम याद थे तो जो अच्छे लोग होते हैं भगवान के भक्त होते हैं कई वार कर्म अनुसार उनका जनम होता है लेकिन उनके उपर किर्पा भी भगवान की होती है कि उन्हें अपने जनम याद होते है कहां कौन सी गलती हुई ये पता होता है गय पालकी वहां के जा रही थी देखा वो बेल लेटा पड़ा है आलस में उसका भाई सामने बैटा है पेड़ के नीचे कहार पाल की लेके जा रहे थे कहार पाल की लेके जब जा रहे थे तो राणी राजकुमारी ने कहा के रुको पाल की रुको थोड़ी दिर उतारो यह पाल की राजकुमार बोले क्या हुआ रुको ना हमको इस बैल से काम है हमको इस बैल से काम है तुम क्या जानो इस बैल को बोले हमें काम है अभी गए और आए राज कुमारी उस बैल के पास में गई और बैल के वो पसरा पड़ा था हैला पड़ा है मारा ये दर उदर खापी के तो राज कुमारी ने उसके कान में जाके कहा कुछ हो क्या बोले पिछले जनम में भी तुमारी नियत खराब थी और इस जनम में भी तुमारी नियत खराब है पिछले जनम का किया हुआ तुम भोग रहे हो कि इस जनम में बैल बने और इस जनम में भी तुम अपने भाई का खा रहे हो अगर तुमने इस जनम में काम ढंक से नहीं किया तो अगले जनम में फिर कुछ न कुछ ऐसा ही तुमको बनना पड़ेगा अरे समझदार वो होता है जो अपनी गलती करके कुछ सबक लेता है तुम गलती पे गलती कर रहे हो तुम मुझे पहचान नहीं रहे हो को मत खाओ, नहीं तो तुम्हें बैल बनना पड़ेगा और आज तुम बैल बने, बने के नहीं, तुम बैल बने के नहीं, और अभी भी खाये जा रहे हो, पसरे जा रहे हो, काम नहीं कर रहे हो, अगले जनाम में फिर कुछ बनोगे ऐसे, हो सकता अगले जनाम में तुम्हें क इतने प्यार से ये रख रहा है, उसका काम करो इमांदारी से, साइद भगवान तुम पर कृपा करे, महादेव तुम पर कृपा करे, महाराज बैल को ये बात जटाक से समझ में आ गई, और वो खड़ा हो गया, वो काम करने लगा, वो जो भाई था, वो सोच रहा था, ये इस तरी कौन है, इसने मेरे बैल के कान में क्या कह दिया, ये खड़ी के, मेरा बैल खड़ा कैसे हो गया, वो दोड़ के भाग के गया, जी सुनिये, कहिए, आप कौन है, तुम नहीं जानते मुझे, मैं जानना भी नहीं चाहता पर ये बताईए कि इसके कान में क्या कह दिया है, तो हमारा बैल नमबर वन आलसी है, पसरा ही रहता है, खाता भी ठीक ठाक ही है, डंडे भी खाके नहीं चलता, आज आपने इसके कान में क्या कह दिया, तुरंद भौरन खड़ा हो गया, वनों ने कहा, तुम हमें पहचानते नहीं हम पहचान रहे हम पिछले जनम में तुम्हारी भावी थे और यह हमारा पती है तुम्हारा बड़ा भाई तुम्हारे साथ इसने बूरा किया इसलिए इस जनम ये बैल बना मुझे पिछला जनम याद रहा मैंने इसे पहचान दिया अपने देवर से कहके गई मैं तो जा रही हूँ पर एक बात कहूँ थोड़ा ध्यान रखना इनका देवियां बड़ी अच्छी होती हैं अपने पती के बारे में सुब सोचती, भला सोचती ध्यान रखना बैल तो है पर है तो तुमारा पिछले जनम का भाई और वो ऐसा कहके चली गई अब बिचारे को हल में लगाने में तकलिफ हो उसे मेरा बड़ा भाई है अब तो जो सांट्रा वांटा रखता था ना मारने के लिए वो भी अलग रख दिया नहीं भाई या बड़ा भाई है लेकिन अब बड़े भाई को किसी और चीजी की जरुवत नहीं होती थी अब वो इमानदारी से मेनत करता था राद दिन मेनत करता था और अपने इसी जनम में सभी पापों से मुक्त हो गया बो रादे राद जोड से बोलना पड़ेगा और जोड से बोलना पड़ेगा आप इस बात को समझिए मनुस्य जीवन अगर मिला है तो किसी के साथ बुरा मत करो, फरेव मत करो, दोका मत करो और भाईयों के साथ तो विरकुल भी नहीं तो यह कहानी हमें सिखाती है कि महादेव किसी के साथ बुरा नहीं होने देते जो महादेव के वक्त होते हैं महादेव उनका न्याए उनके साथ अबस्य करते है